Charge to mass ratio of electron. Year 1897 में एक ब्रिटिश फिजिसिस्ट jj Thomson ने ratio of electric charge to the mass of electron को मेजर किया था। अब इसकी वैल्यू क्या आई थी ये हम आगे देखेंगे, बट सबसे पहले हम इस experiment को देख लेते हैं जो कि jj Thomson ने किया था। बट रुको, अगर इस वीडियो के पहले आपने इसकी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी तो मैं रेकमेंड करूंगा कि आप पहले उन्हें जाकर देखें, फिर इस वीडियो को वापस आकर देखें तो आपको और बेहतर समझ आएगा। तो वापस आते हैं टॉपिक पे और इस experiment को देख लेते हैं। तो अब इस experiment में आप देख सकते हैं कि ये ग्लास की बनी हुई ट्यूब है और यहाँ पर दो मेटल स्ट्रैप्स भी लगे हैं जो कि हैं कैथोड और एनोड, और यहाँ नीचे एक बैटरी भी कनेक्टेड है इन दोनों से। और अगर इस साइड देखें तो यहाँ पर एक मैग्नेट लगा है और इस मैग्नेट के जो दोनों पोल्स हैं वो इन इलेक्ट्रिक टर्मिनल्स के परपेंडिकुलर लगे हैं। और सबसे लास्ट में ये एक फ्लोरोसेंट स्क्रीन लगी है। अब जिन्हें फ्लोरोसेंट स्क्रीन के बारे में नहीं पता वो डेफिनेशन देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो अब आपने सारे कंपोनेंट्स के बारे में तो जान लिया, तो अब चलिए इस experiment को देख लेते हैं। तो पिछले डिस्कवरी ऑफ electron वाले वीडियो में हमने पढ़ा था कि साइंटिस्ट सिर्फ कैथोड से एनोड की तरफ इलेक्ट्रॉन्स को मूव करा रहे थे और उस टाइम ये दो कंपोनेंट्स इलेक्ट्रॉन्स के पाथ के बीच में नहीं लगे थे, जिसके वजह से सारे इलेक्ट्रॉन्स डायरेक्टली इस फ्लोरोसेंट मटेरियल पर ही जाकर कलेक्ट हो जा रहे थे। पर यहाँ पर जब साइंटिस्ट ने इलेक्ट्रॉन्स के पाथ में इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड भी लगा कर देखा तो उन्हें ये देखने को मिला कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अपने नॉर्मल पाथ से डेविएट हो रहे हैं, यानी कि जब उन पर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया जा रहा था तो वो ए के साइड डेविएट हो रहे थे और वहीं जब उन पर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया जा रहा था तो वो सी के साइड डेविएट हो रहे थे। और जब दोनों इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड को एक साथ अप्लाई किया गया सेम अमाउंट में, तो ये देखा गया कि वो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं यानी कि जो कैथोड रेज हैं वो वापस से स्ट्रेट लाइन में ही मूव करने लगे, जैसे वो पहले बिना इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के मूव कर रहे थे। तो फिर इसे थोड़ा और डीपली स्टडी किया गया और ये पता लगाया गया कि ये जो डेविएशन हो रहा है इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के वजह से इन इलेक्ट्रॉन्स में, ये किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो जो फर्स्ट चीज़ फाइंड आउट की गई थी वो थी कि the magnitude of the negative charge on the particle, greater the magnitude of the charge on the particle, greater the interaction with the electric और magnetic field and thus greater is the deflection. यानी कि इसका सिंपल सा यही मतलब है कि जितना ज़्यादा नेगेटिव चार्ज इस कैथोड रे में प्रेजेंट होगा, समझ रहे हो बात को, इस वाले बीम में जितना ज़्यादा नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट होगा उतना ही ज़्यादा हमें इसका इस फील्ड के थ्रू डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। तो अब जो सेकंड पॉइंट है वो है कि the mass of the particle, lighter the particle greater the deflection. यानी कि जो डिफ्लेक्शन हो रहा है यहाँ वो कैथोड रे पार्टिकल्स के मास पे भी डिपेंड करेगा। तो अब इसे मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। तो फॉर एग्जांपल अगर हम दो स्टोन्स यानी कि पत्थर लें जिसमें से एक का वेट है फाइव के जी और दूसरे का वेट है फाइव हंड्रेड ग्राम यानी कि हाफ के जी, और अगर हम दोनों को एक साथ थ्रो करेंगे तो उनमें से ज़्यादा दूर तक कौन सा पत्थर जाएगा? तो ऑब्वियसली 500 ग्राम वाला जाएगा क्योंकि वो ज़्यादा हल्का है। और अगर साइंस के अकॉर्डिंग भी देखें तो उसमें भी यही है कि जितना ज़्यादा कोई चीज़ भारी होगा यानी कि जितना ज़्यादा उस चीज़ का वेट होगा, हमें उस पर उतना ही ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा उसे मूव कराने के लिए। यानी कि इन पार्टिकल्स का मास जितना कम रहेगा उतना ही ज़्यादा हमें डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा इस फील्ड के थ्रू। समझे बात को? तो अब जो हमारा थर्ड एंड लास्ट पॉइंट है वो है the strength of the electric और magnetic field. The deflection of electrons from its original path increases with the increase in the voltage across the electrodes or the strength of the magnetic field. यानी कि जो डिफ्लेक्शन हो रहा है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स का, वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के स्ट्रेंथ पर भी डिपेंड करेगा। यानी कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में देखा जाए तो जितना ज़्यादा वोल्टेज सप्लाई होगा इन इलेक्ट्रॉड्स में, उतना ही ज़्यादा हमें डिफ्लेक्शन भी देखने को मिलेगा। और सिमिलरली मैग्नेटिक फील्ड में भी जितना ज़्यादा स्ट्रेंथ बढ़ाएंगे हम, उतना ही ज़्यादा डिफ्लेक्शन हमें इस केस में भी देखने को मिलेगा इस कैथोड रे में। और ये जो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के वजह से हमें जो डिफ्लेक्शन देखने को मिल रहा है, उसे ही थोड़ा और एक्यूरेटली कैलकुलेट करने के बाद साइंटिस्ट को charge per mass of electron यानी कि charge to mass ratio of electron की एक्चुअल और एक्यूरेट वैल्यू पता चली, जो कि थी one point seven five eight eight two zero into ten to the power eleven coulomb per K G. और इसमें एम ई का मतलब है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन और ई यानी कि magnitude of charge on the electron, जो कि नॉर्मली कुलम में होता है, इसलिए यहाँ पर इसकी एसआई यूनिट हो गई केजी पर कुलम। और फिर इसके कुछ ही सालों बाद एक और साइंटिस्ट जिनका नाम था RA Millikan, उन्होंने एक experiment किया जिसका नाम था Oil Drop Experiment, जिसे करने के बाद उन्हें इलेक्ट्रॉन पे कितने कुलम का चार्ज प्रेजेंट होता है ये पता चल गया। तो बस ये पता चलने के बाद सारी प्रॉब्लम्स ही सॉल्व हो गई। हमें इसी के वजह से मास ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी कि एम ई की भी वैल्यू पता चल गई और ये जो कॉन्सेप्ट है ये कम्प्लीटली क्लियर हो गया। समझ में आई बात? ओके, तो फिर मैं चलता हूँ अब। See you in the next video, bye bye.